नमस्कार किसान भाइयों, real farmer education channel में आपका स्वागत है। इस समय मैं हूं आगरा क्षेत्र फतेहाबाद में। तो जानकारी करूंगा अभी कि ये कौन सी जगह है और कौन कौन सी वैरायटी लगाई है। तो नमस्कार जी भाई साहब।
जी नमस्कार भैया।
तो सबसे पहले बताएं ये जगह कौन सी है?
ये गांव है भीकनपुर, फतेहाबाद में भीकनपुर गांव पड़ता है।
अच्छा अच्छा, तो लगभग अपना परिचय दें।
मेरा नाम प्रमोद गुर्जर है।
अच्छा।
हाँ, मैं वैसे रहने वाला शमशाबाद का हूँ।
अच्छा।
खेती यहाँ करता हूँ भीकनपुर में।
अच्छा, यहाँ खेती आपकी, वैसे आप शमशाबाद शमशाबाद से हो।
हाँ, मैंने ज... हाँ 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 मैं शमशाबाद से हूँ।
तो ये बताइए मुझे कि लगभग कितना आलू करते हो आप?
यहाँ तो हमारा दस पंद्रह बीघे पक्के ज़मीन है।
नहीं, टोटल बता दो आप हर जगह का। और कहाँ करते हो आप?
और गांव में करते हैं, वहाँ बीकापुर में करते हैं हम।
अच्छा।
हाँ, तीस बीघे पक्के करते हैं।
अच्छा, और कहाँ पे?
और गांव में शम्स बीकापुर में शमशाबाद।
और आप एमपी में बता रहे थे?
एमपी में वहाँ पे तिलौंदा के पास में।
एमपी में भी करते हो?
हाँ।
तो एमपी और यहाँ सबका लगा के टोटल कितने बीघा हो गया?
डेढ़ सौ बीघा करीब हो जाएगा।
पक्के?
हाँ।
पक्के डेढ़ सौ बीघा हो गया। तो लगभग मुझे एक बार बताइए, आपके पास ये कौन सी वैरायटी है ये जिस पे हम खड़े हैं अभी?
ये दो हज़ार एक है।
2001। तो 2001 वैरायटी मतलब किस Hybride में, किस में ये?
Hybride में, पीली काट की।
पीली काट का ये? तो ये 302 की टक्कर देता है क्या बिक्री में?
नहीं नहीं, तीन सौ दो से डाउन दूसरे नंबर पर रहता है ये।
अच्छा, बिक्री में। और पैदावार में?
बिक्री दूसरे नंबर। पैदावार में बढ़िया है, तीन सौ दो से आगे है।
302 से आगे है। अच्छा, मुझे एक बार बताइए कि अभी फ़िलहाल आलू का आपको क्या लग रहा है इस समय माहौल देखकर?
माहौल तो आलू का मतलब सत्तर परसेंट ज़मीन में रोग दिख रहा है।
सत्तर परसेंट ज़मीन में?
सत्तर परसेंट ज़मीन में।
क्योंकि आपकी ज़मीन तो देखो यहाँ पे भी है, फतेहाबाद में, शमशाबाद में और एमपी में भी कर रहे हो।
हाँ, वहाँ भी है, लेकिन रोग की मात्रा ज़्यादा है। चार दिन से तो रोग की मात्रा बढ़ती है, ब्लाइट की दिखती दिख रही है, चुर्री तो है ही है इसमें।
अब ब्लाइट आ रही है, लेट ब्लाइट।
अब ब्लाइट आ रही है, Late blight.
अच्छा, मुझे एक बात बताओ, आपसे एक जानकारी लेनी है, जैसे आपका एमपी में खेती कर रहे हो आप, तो एमपी में आपके खेती का क्या हाल है?
एमपी में ठीक है, लेकिन ब्लाइट वहाँ भी शुरू हो गई है।
अच्छा।
हाँ, वहाँ पिछेती आलू था तीन सौ दो।
हाँ हाँ। अच्छा।
मेरे तो नहीं, मेरे ताऊ के लड़के करते हैं ना।
अच्छा अच्छा।
हाँ, वो पिछेतू आलू था वहाँ, तो उसमें तो कंडीशन ठीक है अभी, दूसरी इस पर चल रही है।
हाँ हाँ। अच्छा। अच्छा, और शमशाबाद में?
हाँ, शमशाबाद में कंडीशन कुछ खेतों में सही है, कुछ में ख़राब है।
अच्छा अच्छा, तो आपके शमशाबाद के खेत अभी कितने दिन के हो चुके हैं?
शमशाबाद में सब तरह का है, देखो किसी का तो पचासी दिन पार हो गया।
हाँ, वो गोभी वाले खेतों में।
हाँ, पचासी प्लस हो गया, कुछ सत्तर दिन के हैं, कुछ अस्सी दिन के भी हैं।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
जैसा जिसका खेत खाली होता गया गोभी का, उस तरीके से उसने वो दिया है।
हाँ हाँ। होता गया। और यहाँ फतेहाबाद की स्थिति पहली बार क्या, क्या देख रहे हो आप?
फतेहाबाद की स्थिति खैर इस जगह की तो दूसरी जगह से ठीक है।
अच्छा।
यहाँ इस गांव में तो दूसरी जो तहसील रोड है आसपास में जो है, वहाँ से इस, इस ज़मीन की तो ठीक है, लेकिन फिर भी यहाँ रोग शुरू है।
हाँ हाँ। अच्छा, यहाँ पे ये रोग शुरू है तो इससे भी ज़्यादा बुरी स्थिति है उधर की साइड?
हाँ, वहाँ स्थिति ज़्यादा खराब है।
तो फतेहाबाद में पिछले साल से और ज़्यादा स्थिति खराब है।
हाँ, पिछले साल से ज़्यादा रोग है।
अच्छा, एक बात और बताइए, जैसे काफ़ी लोगों को लगता है कि मैं जहाँ जाता हूँ वही दिखाता हूँ, मतलब कि रोग आ रहे हैं या कम निकल रहा है, क्या ऐसा कुछ है कि रियलिटी है ये?
नहीं नहीं, देखो अब ये बगल में खेत है, इसमें रोग कम है,
हाँ हाँ। हाँ।
हाँ।
ये इससे दस दिन आगे का है, इसमें थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है।
अच्छा। बिल्कुल।
हाँ कुछ खेतों में हमारे में बिल्कुल भी नहीं है, वहाँ देखने को पत्ता में धब्बा नहीं मिलेगा।
अच्छा। बिल्कुल। लेकिन ऐसे खेतों की स्थिति कितनी है ज़्यादा से ज़्यादा?
हाँ गाँव में भी बिल्कुल पचास परसेंट से ऊपर रोगग्रस्त खेत हैं।
अच्छा अच्छा।
हाँ पचास परसेंट नीचे हैं जिसमें रोग नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो कहने का मतलब आप, मैं तो साठ परसेंट रोग वाले मानना हूँ, चालीस परसेंट सही मानना हूँ। अब चालीस परसेंट चालीस परसेंट जो खेत है वो ऊपर से ही तो सही लग रहा है, नीचे क्या है?
हाँ ऐसा ही है, यही रहेगा हाँ नीचे क्या है? नीचे कुछ नहीं है।
अच्छा इस बार एक चीज़ परेशानी मुझे दिख रही है किसानों में, वो बता रहे हैं कि देखो सर हमारा पौधा भी बढ़िया है, सब चीज़ बढ़िया है, लेकिन ट्यूबर की संख्या चार पाँच है,
नहीं, ट्यूमर तो इस वजह से नहीं है, मौसम नहीं मिला ना आलू को, मौसम नहीं मिल पाया,
मौसम नहीं मिला। तो ट्यूब जब ट्यूबर नहीं है तो पैदावार भी डाउन जाएगी।
पैदावार डाउन जाएगी। किसी खेत में पिछली साल के जैसा आलू नहीं निकलेगा।
अच्छा देखो आप तो बड़े किसान हो और पूरा अनुभव है आपको, तो आप तो हर साल देख रहे हो, लगभग आपको पंद्रह बीस साल तो हो गई होंगी आलू करते करते,
देख रहे हैं, अरे पूरा जन्म ही कड़ेगा आलू में।
<laughs> जन्म ही निकल गया आपका।
जीवन कड़ेगा आलू।
और अब मुझे एक बार बताओ कि जैसे आपने 2023 का माहौल देखा, तेईस में कितनी पैदावार आपने ली थी लगभग आलू की?
तेईस में हमारा दो सौ कट्टे पैकेट तक पहुंच गया था, डेढ़ सौ से लेकर दो सौ तक रेशियो रहा था हमारा।
मतलब रेशियो ऑल ओवर जमीन का
हाँ ऑल ओवर का डेढ़ सौ से लेकर दो सौ तक, दो सौ पैकेट तक।
दो सौ रुपये, दो सौ पैकेट तक।
अब डेढ़ सौ से ऊपर जाता नहीं दिख रहा है मुझे।
तो तो फिर बड़े किसानों का जब लॉस होता है तो बहुत बड़ा फर्क पड़ता है।
नहीं, कुछ किसान जैसे बोने का भी फर्क आता है इसमें, जैसे किसी का सैंतीस स्थान आलू है, वो बाईस से पच्चीस के बीच में या तीस तक बो गया, उसमें तो सही दिख रहा है।
हाँ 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 ठीक है, हाँ हाँ
जो तीस के बाद में दस पाँच के आसपास बोया है तो उसमें दिक्कत आ रही है।
हाँ हाँ दिक्कत आ रही है, लेकिन जो
लेट लेट है उसमें दिक्कत है, अंगैती में भी नक कम है, उसमें नक कम है।
हाँ ले, हाँ उसमें यही मैं बोलना चाह रहा था, उसमें ट्यूबर कम है, दिक्कत उनमें भी है और लास्ट वाले में भी है, साइज का अंतर है।
हाँ ट्यूमर कम है, साइज का अंतर है, साइज का
बिल्कुल सही बात है ये। और सुनो, मैं ये जानना चाह रहा हूँ, जैसे आप बड़े किसान हो, जब आप तो संपूर्ण संपन्न हो, जहाँ से लाग लगाने लगाते हो, हर दवाई की नॉलेज है, हर दुकान,
किसी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी चीज़ समय पर चीज़ मिली है इसको,
बिल्कुल डॉक्टर आपके घूमते ही हैं, तो आपके साथ ये प्रॉब्लम है तो फिर क्या हाल होगा फिर?
घूमते हैं। सही बात है, नुकसान तो है ही। देखो ये छोटे किसानों को जानकारी भी नहीं है, उनको जानकारी भी नहीं है दवाइयों की।
हाँ बड़े बड़े बिल्कुल बड़े बड़े किसानों का हाल है, सीड भी बढ़िया डालते हैं वो।
हाँ सीड भी बढ़िया नहीं है हमारा तो सारा सीड भी बढ़िया है, और वैसे भी केयर भी रहती है, पानी की, दवाई की, खाद की, सब चीज़ की, कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो अब इसमें एक पौधा देखना पहले है, दिखाइए एक पौधा दिखाओ,
हाँ देखो जय दिखा फिर ऐसे यार, पूरे पेड़ उखाड़ो फिर एक
ये ये दिखाओ, पूरा उखाड़ो ऊपर, ये देखो, ये भैया पीली काट में 201 आलू। और दिखाओ, और पौधा खो, वो खोदो नीचे आलू
एक साइड में रख दो कर मैंने
ऊपर रखते जाओ आगे, दूसरे पौधा का है वो दूसरे का मन लीजिए, ये दूसरे का, वो दूसरे का तोड़ रहे हैं दो आलू आपने।
जै साइड ते ले जाना थे बिन तो उठा पहले वहाँ लगे इतने
हाँ और लगभग चार ये हैं। तो ये आलू हैं आपके तीन तीन दूनी छः, नौ और एक दस आलू हैं। तो दस आलू हैं इसमें से हाँ ये छोटे हैं लेकिन हाँ बड़े हो जाएँगे लेकिन
ये बड़े हो जाएँगे पूरे। ये ये आलू इस साइज़ में जाएँगे ये वाला इस साइज़ में आ जाएगा और ये उससे बड़ा होगा।
लेकिन मुझे तो ये बताया है कि ये ये मुझे ये बताया है कि आगरा में ऐसे आलू को तो उठाएँगे नहीं इससे बड़े को भी।
ये नहीं आए पाएगा गुल, गुल्ला में आएगा ये नहीं आएगा। साज में नहीं आए पाएगा।
अरे सब उठाते अब इसमें बहुत दम अब बहुत दम है इसमें आलू।
उठाते सब? अच्छा तो लगभग आपके नौ आलू हैं ये। कितने मतलब आलू पड़ते हैं इसमें एक पौधे में?
पौधे चौदह पंद्रह हो जाते हैं
चौदह पंद्रह, वो भी मोटे मोटे।
हाँ।
अब इसमें अगर बड़ा भी करोगे तो गुल्ला का साइज़ भी है।
हाँ है।
तो क्या मानने हो इस पौधे को देखकर?
कमी है पिछले साल।
अच्छा पिछली बार इस खेत की क्या पैदावार आई थी लगभग?
चार सौ पैकेट हुए थे इसमें।
चार सौ पैकेट। कितना खेत है ये?
दो बीघे पक्के हैं।
यानी छः बीघा में चार सौ हमारे यहाँ के अलीगढ़ में।
हाँ छः बीघा।
और आपके दो बीघा में, पक्के बीघा में चार सौ पैकेट।
चार सौ।
तो बहुत पैदावारी।
पहले अच्छी थी पैदावार।
तो यानी दो सौ पैकेट का हो गया सीधा।
सीधा।
तो इस बार ये कितने पैकेट का लग रहा है?
ये तीन सौ प्लस हो जाएगा, दस बीस ऊपर हो जाएँगे तीन सौ से।
तीन सौ से दस बीस ऊपर। अगर मैं साढ़े तीन सौ भी मानूँ तो पचास पैकेट का लॉस।
पचास का लॉस है।
यानी पचास का मतलब हो गया पच्चीस पैकेट बीघे का कम।
हम्म।
तो ये हाल है।
अगली साल से तो यही है।
ये देखिए। लेकिन एक बात और है और है सर कि मैं एक पौधे से संतुष्ट नहीं होता हूँ। एक पौधा और देखना चाहूँगा इस खेत में।
देखो देखो।
एक पौधा और दिखाओ थोड़ी आगे हट, आ, आगे आगे।
अंदर आ जाओ थोड़ा।
ये देखो यहीं कहीं देख लो।
देख लो।
फिर तो आगे और बेल खत्म सी हो गई है। इसे ही देख लो हाँ इसे ही देखो।
चोरो करके खुद करके
इधर की साइड भी करो साइड में इधर। हाँ इधर ही। इसमें टूबर ही ना है।
तो ये
इसमें कम है।
टूबर ही ना है।
चार
और ये देखो ये इसमें ये
चेचक
वो तो सुंडी है भाई को दिक्कत।
सुंडी है सुंडी।
वो तो निकलते हैं
अब देखो इसमें इसमें सर बिल्कुल तीन चार आलू हैं तो बिल्कुल आपका अनुमान बिल्कुल सटीक जा रहा है कि पैदावार या नंबर
चार आलू।
कम रहेगा ना?
ऑफ़ ट्यूबर कम।
कम रहेगा।
तो इसकी बुआई कौन से टाइम की है?
वो साढ़े तीन सौ का एवरेज लगा रहे हैं साढ़े तीन सौ भी नहीं रहेगा इसमें। अगली साल चार सौ निकला तो इस साल साढ़े तीन सौ नहीं रहेगा।
हम्म। अरे साढ़े तीन सौ।
जाए साउथ इतना।
इसमें इसमें सर एक बात बताओ कि इसमें मतलब बुआई कब की है ये?
ये बुवाई होगी शायद पाँच छः के आसपास।
पाँच छः तारीख की। तो लगभग चार ट्यूबर। अब इसमें हम ट्यूबर तो बना नहीं सकते फुला ही सकते हैं लेकिन ट्यूबर नहीं बना सकते लेकिन लॉस तो है।
नहीं बना लॉस है।
पचास पैकेट का तो हंड्रेड परसेंट पक्का है इस खेत में।
पचास का है, पचास का है।
अच्छा ये बराबर वाला क्या तारीख का ये लगभग? कितनी तारीख का है?
पच्चीस का है वो तो।
पच्चीस नवंबर।
दबा दे
इसे ढक दो। दिख गया इसका हाल में। तो ये भी आपका ही खेत है?
नहीं जितेंद्र का
अच्छा अच्छा। तो चलो यहाँ पे है लेकिन एक चीज़ देखने को मिल गई कि सीधी बात है ये खेत आप दमदार बता रहे हो पिछली बार बहुत तगड़ी पैदावारी।
ये पिछला ठीक
और दमदार खेतों का ये हाल है और फ़सल में कोई कमी ना है आपकी लागत में कोई कमी ना है।
नहीं, कोई किसी में नहीं।
अच्छा ये तो इसका तो पता पड़ेगी कि थोड़ी पैदावार में लॉस है लेकिन अब जैसे सौदे वौदे यहाँ कुछ फतेहाबाद में व्यापारी के
सौदे बारह सौ के आसपास हो रहे हैं।
बारह सौ। कौन सी वैरायटी के लम सर?
तीन सौ दो सैंतीस सतानवे।
तीन सौ दो सैंतीस सौ बढ़िया क्वालिटी के मोटे छट्टा के मिक्स है बारह सौ रुपये कुंटल के।
हाँ। नहीं नहीं चिट्टा।
अच्छा अच्छा। और लगभग जैसे यहाँ पे ये जो सैंतीस सतानवे वैरायटी कौन सी ये? ये तो ख़त्म से होने आपका खेत तो तब भी सही लग रहा है।
नहीं वो तो वो तो तीन सौ दो तो ख़त्म। वो तो ख़त्म। हमारा उस साइड में बहुत अच्छा खेत है।
अच्छा तो लगभग एवरेज तो आ, अच्छा वहाँ पे भी है?
गाड़ी घुमाओ एक मिनट में देख लो। हाँ देखो।
चलो तो आज दिखाते थे।
आओ।
तो आप देखते हैं किसान भाइयों दूसरे खेत पे यहाँ पे तो पैदावार कम है इनकी। तो वो खेत कहाँ पे है दूसरा?
हाँ वो है।
चलो तो चलो। तो चलते हैं किसान भाइयों आगे। किसान भाइयों इनके बढ़िया खेत आपको दिख रहा है इस पे आ चुके हैं। आओ दिखाइयो। इस पे दिखाओ।
ये अपना है।
कौन सा ये?
मोहन।
मोहन आलू। भाई ज़बरदस्त फ़सल लग रही है। एकदम।
ये अपना ही आलू है।
कितने दिन को ये?
चार तारीख का है।
चार तारीख को चार नवंबर को?
ये देख ले।
तो दिखा भैया एक पौधा दिखा दो इसमें। बहुत ज़बरदस्त लग रहा हो खेत तो। ये देखो भैया यहाँ पे इनकी फ़सल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रही है देखने में। अरे ये क्या कौन सी उसमें वो रखा है कितना इंच चाहिए बेड?
ये डबल है।
डबल पे।
नहीं ये जेट रुपये तो डबल हो गया है नहीं डबल नहीं है वैसे।
माँ देख ले माँ देख चल। सिंगल है ये।
सिंगल है।
अच्छा मैं तभी तो कह रहा हूँ इतना बड़ा चौड़ा बेड कैसे हो गया?
नहीं जेट रुपये वो कट्टे में आ गया है ना।
अच्छा इस पे ले सिंगल वाले पे ले हाँ ये ले ये वाला ले इधर वाला पौधा ये।
डबल तो
दिखाओ। वाह भाई वाह।
जो आलू का है।
ये तो गुल्ला है एक इसमें।
निकाल ले
सभी
हाँ निकाल लो इसे दिखाइए एक पौधा। मिट्टी हटा दो साइड में तब निकलेंगे। ये लेयर के संग निकलता है ये मोहन तो।
ले रहे
टूअर बहुत निकलते हैं मोहन में।
बहुत होते हैं मतलब।
सौ कट्टू की पैदावार है जाकी।
हमारा वहाँ तो तीन सौ तो होता है गाँव में पूरे में।
अच्छा अच्छा। लेकिन आपका पौधा बहुत ज़बरदस्त है ये। बस।
ये आलू निकला है इसमें।
एक चलो इसे भी निकाल लो, ये ट्यूबर दिख रहा है जो मोटा सा। बस। तो ये हैं आपके लगभग आपके चार और चार आलू तो मोटे में, बाकी सब गुल्ला है लगभग।
हाँ वो
हाँ, चार पाँच गुल्ला है।
आठ आलू है। हाँ चार पाँच गुल्ला है।
पाँच मोटा है पाँच गुल्ला है।
तो भाई साहब ये हाल है, जबकि आपकी फ़सल मैं कह रहा हूँ ऐसा खेत नहीं है, आपके पूरे इधर क्षेत्र में घूम रहा हूँ।
नहीं एक नंबर आलू है।
लगभग लगभग एक हज़ार बीघा ज़मीन होगी आलू की ना ये।
हाँ आराम से।
एक हज़ार बीघा में आपका ये सबसे सुपर खेत है।
हम्म।
और कितने दिन का हो गया ये?
ये हो गया अस्सी दिन के करीब।
अस्सी दिन का ही। तो आपके चलो ये अभी तो फूल जाएगा, लेकिन फिर भी नंबर ऑफ़ ट्यूबर तो कम है।
हाँ ट्यूमर कम है।
जबकि इसमें कितने हो जाते हैं मोहन में?
मोहन में तो ट्यूमर हो जाते हैं पंद्रह पंद्रह चौदह चौदह।
जब आती
नहीं बीस बाईस हो जाती है।
हाँ
है बीस बाईस तक।
बीस बाईस हाँ।
बीस बाईस में तो सौ कट्टा भी यही
चौदह पंद्रह तो नॉर्मल।
हाँ सौ ते सौ
पैदावार आ जाए फिर।
चौदह नॉर्मल मानो।
का एक सौ दस का निकलता है।
एक से दस का भी निकला है, लेकिन ऐसा मैंने मोहन ना देखा अभी तक आपके जैसा।
हाँ हाँ।
अस्सी दिन में बहुत ज़बरदस्त
हमारा मुँह में
सही है आलू।
केयर बहुत बढ़िया की है आपने।
ऐसा ही खेत है।
अच्छा ये तो चलो अस्सी दिन का हो गया, इसमें तो खैर फिर भी पैदावार डाउन है इसकी भी। मैं कह रहा कितनी पैदावार मान लो, कितने कट्टे की है ये?
डाल। ये हो जाएगा कच्चे बीघा शायद अस्सी पचासी के।
हाँ। नहीं सत्तर का ही हो पाएगा।
सत्तर पैकेट बीघे का, सत्तर
सत्तर का निकलेगा।
सत्तर हो सकता है।
पैकेट बीघे का निकलेगा हमारे यहाँ के कच्चे बीघे में।
हम्म।
सत्तर का बनेगा।
तो आपके यहाँ का लगभग हो गया लगभग दो सौ दो सौ दस बीस दस बीस पैकेट तक निकल आएगा। तो और कौन सा ये कौन सा है?
ये मो
वो मोह नहीं है वो भी।
वो मोहन है? वो तो कितने दिन का हो गया वो?
हाँ। वो इसी के साथ
वो अस्सी पचासी दिन का है वो भी।
अच्छा चलो उसे और देख लें, तो ये बात खत्म।
नब्बे नब्बे का हो गया वो सर।
आपके तीन तीन खेत हो गए, ठीक है?
ठीक है।
तो ये देखो किसान भाइयों, ये मोहन, और पौधा दिखाइए भैया, पौधा उठाओ इस मोहन का। वाह भाई वाह, पौधा बड़ा ज़बरदस्त है इसका। ये देखो एकदम चमकदार बढ़िया मोहन का, ये देखो हाल, और खेती आप देख सकते हो। चलो अब इनका दूसरा मोहन देखने चल रहे हैं, आ जाओ। तो ये है भैया फतेहाबाद के खेत। तो चलते हैं किसान भाइयों इनके दूसरे खेत पे। तो ये देखते हैं किसान भाइयों इनके मोहन आलू पे हम आ चुके हैं, और लेकिन इसमें थोड़ी चुर्री की सी शिकायत है। ये देखो इसमें चुर्री की शिकायत है।
ये हमारे ते जितेंद्र दो चार दिन अंगाओ थे।
तो भैया फतेहाबाद का हाल दिखा रहा हूँ मैं, आगरा का।
हमारे ते अंगाओ भाई बात।
ये देखो भैया,
ये दिखा देखो।
दिखाइए भैया, यहीं दिखाओ, एक पौधा दिखा दो बस। ये खुद लीजिए, ये है सिंगल पौधा, ये ये चार चार पाँच बना है ये पूरे उखाड़ लो, सब उखाड़ लो।
पूरे बुखार सुन
ये देखो भैया ऊपर रखो सब ट्यूब रखने, जहाँ में तो आलू ज़्यादा लग रहे हैं,
नहीं ज़्यादा होगी मोटाई कमी होगी सब
लेकिन आलू बताओ, ये आलू फटो मोहन,
नून फट जाता।
वो टूमर ज़्यादा कहाँ है हम टूमर।
और ये तो भाई साहब इसमें तो ये मोटा भी ना आया ढंग से कोई मोहन के हिसाब से, ये तो आठ नौ ट्यूबर है भाई साहब, ये बहुत बड़ा इसका मतलब इसमें तो पैदावार काफ़ी कम है, और इसमें चुर्री भी काफ़ी आई है।
और हम तो हो गई कम। आधा आधा नुकसान हो गया।
काफ़ी।
तो मुझे लग रहा है कि आप देख रेख कम कर पा रहे हो।
किसी में सही है किसी में ज़्यादा है देख रेख की बात नहीं है जिसमें आती है बाजरा था ना इसमें दुसाई खेत था ये।
अच्छा अच्छा, और वो वाला खेत जो ज़बरदस्त है जो, अच्छा अच्छा, तो ओवरऑल देखा जाए तो आपका वही है मानना कि हाँ पैदावार तो कम है।
वो भी दुसाई था लेकिन उसमें ठीक है। हाँ कम है।
अगर आप आपके मैंने कई खेत देख लिए पिछले साल से कम है और
हाँ पिछली साल से कम है।
कुछ कम नहीं बहुत कम है।
बहुत कम है।
हाँ पिछली साल से।
तो फतेहाबाद का ये हाल है साहब, बहुत कम है। तो ठीक है भाई साहब, हैं ठीक है जी।
ठीक है ठीक ठीक है भैया।
तो किसान भाइयों जैसे कि मैंने आपको दिखाया है इनका ये मोहन आलू का हाल ये है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए, नमस्कार।